हाथों में हरी चूडिया, माथे पर बिंदिया और हाथों में लगी हरी महनी सावन के महीने में महिलाएं काफी खुश दिखती हैं खास तोर पर सुहागन महिलाएं और भला खुश भी क्यों ना हो इस महीने में सभी महिलाओं को 16 श्रिंगार करने का पूरा मौका जो मिलता है सावन माह में हरे रंग का बहुत महत्व होता है और बात अगर हरे आली तीज की हो तो इस रंग का महत्व और भी कही गुना ज़ादा बढ़ जाता है हर्याली तीज के दिन महिलाएं निर्जला उपवास कर कुछ इस प्रकार से ही सोला श्रिंधार करती है इसके साथ ही सुहागन इस्त्रियां अपनी पती की दिरगायू, तरक्की और सेहत मंद, जिन्दगी की कामना करती है इस साल हर्याली तीज का पर्व 31 जुलाई 2022 को मनाया जाएगा इस दिन सुहागन महिलाएं अपने पती की लंबी उम्र के लिए वरत रखती हैं और खूब सचती समरती हैं वहीं कुवारी कन्याई भी अपने मन चाहे वर्की प्राप्ती की कामना के लिए भी हर्याली तीज कवरत रखती हैं इसे हर्याली तीज या श्रावरणी तीज भी कहा जाता है इस दिन महिलाईं एक दूसरे के हाथों पर मेंदी भी लगाती है क्यूंकि मेंदी के बिना महिलाओं का श्रिंगार अधूरा माना जाता है, धार्मिक मानिता है कि हर्याली तीज के दिन ही भगवान शेव और माता पारवती का मिलन हुआ था हिंदू पंचांग के नुसार इस साल हर्याली तीज पर रवी योग का निर्मान हो रहा है ऐसे में इसी योग में पूजा विशेश फलदाई माना जाएगा रवी योग अमंगल को दूर करके शुब फल प्रदान करता है इस योग में महिलाएं हर्याली तीज वरत और पूजा करती है तो मनोकामनाय पूर्ण होंगी और उत्तम फल की प्राप्ती भी होगी हर्याली तीज के दिन माता पारवती और शिवजी की पूजा करने के साथ-साथ माता पारवती को श्रिंगभार की चीजें भी अर्पित करनी चाहिएं आईए अब जानते हैं कि इस वर्ष हर्याली तीज की क्या है तिथी और शुब महुरत तो बता दें कि सावन शुकलित तृत्य तिथी का प्रारम 31 जुलाई रविवार तड़के 2 बचकर 69 मिनट से हो रहा है इसके साथ ही सावन शुकलित तृत्य तिथी का समापन 1 अगस्त सूमवार प्रातह 4 बचकर 18 मिनट पर हो रहा है वहीं रवी योग का प्रारम 31 जुलाई को दोपहर 2 बचकर 20 मिनट से शुरू हो रहा है जिसका समापन 1 अगस्त को प्रातह 5 बचकर 42 मिनट पर होगा आईएब जानते हैं कि क्यूं मनाई जाती है हर्याली तीज और कैसे करनी चाहिए पूजा पौराणी कथाओं के मुताबिक इसी दिन भूलेनात और माता पारवती का पुनर मिलन हुआ था ये भी उलेख है कि भूलेनात को अपने पती के रूप में पाने के लिए माता पारवती ने 107 जन्म लिये थे और कठोर तपस्या की थी इसके बाद 108 जन्म में लंबे इंतिजार के बाद भगवान शंकर से उनका विवाह हुआ था माना जाता है कि यदि इस दिन लड़कियां व्रत रखें तो उन्हें मनपसंद वर मिलता है वहीं सुहागने ये व्रत करें तो उन्हें अखंड सौभाग्य मिलता है वहीं हर्याली तीज के दिन सुहागन महिलाओं को जल्द उटकस नान आदी के बाद साफ वस्त्र पहन लेने चाहिए इसके बाद पूजा की तैयारी शुर कर देनी चाहिए इस दिन सबसे पहले पूजा का स्थान साफ कर माता पारवती भगवान शिव और गनेश जी की प्रतिमा स्थापित कर लेनी चाहिए इसके बाद भगवान गनेश जी का पूजन करने के साथ साथ ही माता पारवती और भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए पूजा के दौरान माता पार्वती को श्रिंगार की समान जैसे छूडियां, संदूर, बिंदी, महंदी और बाखी समान अर्पित करने चाहे इसके बाद घी का दीपक जला कर हर्याली तीज व्रत कथा सुननी चाहे और अंत में माता पार्वती की आरती करनी चाहे